आपकी प्यारी जो संस्था है, ये जो प्रिय संस्थान ने 27 वर्ष में प्रवेश किया है, 26 वर्ष पूरे हो चुके हैं इस यात्रा को। आज से 1995 5 जनवरी को दिव्य योग मंदिर के रूप में इस मिशन और अभियान का आगाज हुआ था। श्रद्धेय स्वामी जी के तप, पुरुषार्थ और संकल्प से यह यात्रा आज विश्वव्यापी दुनिया के कोने-कोने तक पहुंच चुकी है और अभी बहुत कुछ करना बाकी है। जब यह मिशन प्रारंभ हुआ था तो बहुत सूक्ष्म टीम थी। अब इसमें इतनी व्यापकता, कार्यों में व्यापकता, कार्यों में कुशलता, टीम की व्यापकता, हमें लगता है कि इस संस्थान का जब स्वर्ण जयंती महोत्सव मने 23 वर्ष के बाद, तो तब तक का लक्ष्य लेकर के हम सब इस देश को श्रद्धेय स्वामी जी के स्वप्न के अनुसार स्वास्थ्य के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, संस्कृति के क्षेत्र में, राष्ट्रवाद के क्षेत्र में, कृषि के क्षेत्र में, आत्मनिर्भर भारत को बनाने के क्षेत्र में, पूरी दुनिया में भारत के वैभव को स्थापित करके पुनः इस भारत को वैभवशाली विश्व गुरु बनाने के क्षेत्र में पतंजलि और पतंजलि से जुड़े हुए सभी हमारे कर्मयोगी भाई बहन संकल्प लेकर के आज से ही जुट जाएं। इसके लिए आज का दिन है। यदि हम योजनाबद्ध ढंग से आने वाले 23 वर्ष की जो योजना है यदि व्यवस्थित रूप से बना लेते हैं और प्रत्येक व्यक्ति हमारा चाहे छोटा से छोटा कार्यकर्ता हो या बड़ा से बड़ी जिम्मेदारियों पर संलग्न कोई भाई बहन हो, तो सभी समवेत रूप से एक ही तरफ एकनिष्ठ होकर के ऊर्जा के साथ जुटते हैं तो वह निश्चित रूप से संभव है। संभव ही नहीं, यह अवश्यंभावी है कि हम सब लोग उसी लक्ष्य को रख करके आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ते रहें। श्रद्धेय स्वामी जी ने कहा कि अभी सूक्ष्म देना है तो सूक्ष्म तो हमने सारा ही दे दिया, अब बैठ करके यही सोचो कि आने वाले तेईस वर्ष में आप क्या देने वाले हो, जिससे कि अपने कर्तव्य, क्योंकि जब बात आती है ना कर्तव्य की तो बड़ा बड़ी पीड़ा होती है, दर्द होता है अंदर। जब बात आती है अधिकार की तो बड़ा स्वाद आता है। तो अधिकार में स्वाद लेने के साथ में जिम्मेदारियों का एहसास भी हम करना सीख जाएं तो संसार में कुछ भी अलभ्य, अशक्य और अप्राप्य नहीं है। क्योंकि मैं ऐसा मानता हूं, यदि आज पतंजलि की यह यात्रा यहाँ तक पहुंची है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है, श्रद्धेय स्वामी जी ने कभी यह नहीं सोचा कि संसार हमको क्या देगा, पर हर क्षण हर पल इसी कार्य के लिए लगे रहे कि मैं संसार को, देशवासियों को क्या दे सकता हूँ। इसी भावना से हम आगे बढ़ें और आप सबको, संपूर्ण देशवासियों को, संपूर्ण विश्व में निवास करने वाले उन सभी लोगों का जिन्होंने प्रत्यक्ष रूप से, परोक्ष रूप से, अपरोक्ष रूप से इस मिशन को, इस अभियान को कोई साथी बनकर के साथ चला, कोई विरोधी बनकर के गति प्रदान करता रहा। तो जिन्होंने भी गति दिया, गति प्रदान की, उन सब के लिए बहुत शुभकामनाएं हैं, क्योंकि सब लोग अपने रोल अदा करने में लगे रहे तो हमारी रोल ठीक-ठाक बनती रही। तो इसी तरह से आप सब लोग अपनी रोल अदा करते रहें। स्तुति की, निंदा की, सहयोग की, असहयोग की कोई बात नहीं, हमारा काम है काम करते रहना, सब अपने अपनी आहुति लगाते रहें, पर ये तय कर लें कि जब इतिहास लिखा जाएगा तो आपका नाम कहाँ पर होगा, क्योंकि इतिहास तो बनेगा ही बनेगा। तो हमें इतिहास की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, हमें चिंता करने की आवश्यकता है अपनी सहभागिता की, अपने रोल की, अपनी उसमें किस तरह से हम कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं। तो बस इतनी ही चिंता करने की आवश्यकता है। इन्हीं शब्दों के साथ में सबके मंगल कामना के लिए भगवान से प्रार्थना करते हुए प्रभु से सबकी शक्ति, सबकी ऊर्जा, सबके स्वास्थ्य, सबके मंगल कामना के लिए पुनः बहुत प्रभु से प्रार्थना। ओम।